autism awareness series में आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे स्टिमिंग के बारे में। स्टिमिंग आप लोग जानते होंगे, मैक्सिमम लोग जो सेंसरी इशू और बिहेवियरल इशू यूट्यूब पे देखते रहते हैं। हर सौ चैनल में निन्यानवे चैनल सिर्फ वही सेंसरी इशू और बिहेवियरल इशू, इसके बाहर उनको कुछ ना पता है ना वो आपको बता सकते हैं, और आप भी इन सारी चीज़ों में उलझे रहते हैं, इसलिए स्टिमिंग आप बेहतर समझ रहे होंगे। स्टिमिंग कॉमन भाषा में हम समझाते हैं तो सेल्फ स्टिमुलेटरी बिहेवियर बोलते हैं, खुद को स्टिमुलेट करने का बिहेवियर है। जैसे कि हम अभी बैठे हुए हैं और, और यहाँ नीचे में अगर पैर हम हिला रहे हैं अपना, नहीं होता कि बैठे रहते हैं हम लोग पैर हिलाते रहते हैं, ऐसे शेकिंग करते रहते हैं अपने लेग का, तो वो भी एक स्टिमिंग है। हम कभी कभार जब परेशान होते हैं, स्ट्रेस में होते हैं, तो ऐसे हाथ वाथ घुमाना या फिर उंगलियां चटकाना, जब कहीं अनजान जगह में बैठे हो, अपने आप को असहज फील कर रहे हो, तो उस टाइम में करते हैं, तो ये सारी चीज़ें भी करते हैं। ये ऐसे करना, उंगली ऐसे उंगली चटकाना, ये फोड़ना, ये सारा स्टिमिंग का बिहेवियर है। इधर उधर ऐसे देखते रहते हैं, कहीं मान लीजिए इंटरव्यू देने गए या फिर कहीं, कहीं नए जगह में किसी काम के लिए गए, किसी से मिलना है, उस आदमी को हम नहीं जानते हैं, मन में हलचल सी चल रही है, कैसा है नहीं है, तो उस टाइम में भी बहुत तरह की हलचल हमारे बॉडी में होते रहती है और एक तरह का सेल्फ स्टिमुलेटरी बिहेवियर हम अपने आप को सहज करने के लिए शो करते हैं वो बिहेवियर, उसको भी स्टिमिंग बोलते हैं। अब उस स्टिमिंग बिहेवियर से कोई दूसरा आदमी परेशान नहीं हो रहा, किसी और को हम परेशान नहीं कर रहे हैं, इसलिए वो प्रॉब्लम नहीं है। और नहीं जैसे होता है कि कोई शराबी है मान लिया, तो वो शराब पी के और गाली गलौज करना शुरू कर दिया, तो उससे प्रॉब्लम लोगों को होगी, आसपास के लोगों को, परिवार को। और शराब पी लिया जाके सो गया, प्रॉब्लम नहीं है, तो पी रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसी तरह का ये स्टिमिंग का ये है कि आपने किया तो सिचुएशन बेस्ड किया और उससे किसी के डे टू डे लाइफ को हैम्पर नहीं किया, किसी को कोई परेशानी नहीं हुई, इसलिए वो नॉर्मल बिहेवियर में आता है। और ये बच्चे जो करते हैं ये सेंसरी इश्यूज में आता है, सेल्फ स्टिमुलेटरी बिहेवियर की बात कर रहे थे, क्योंकि इससे क्या हो रहा है, वो अपने आप भी डिस्टर्ब हो रहे हैं, सामने वाले को भी डिस्टर्ब कर रहे हैं, तो इसलिए उसको स्टिमिंग बोलते हैं। आज के वीडियो में हम लोग टैक्टाइल स्टिमिंग के बारे में बात करेंगे। टैक्टाइल स्टिमिंग आप लोग समझ रहे होंगे कि जैसे हैंड फ्लैपिंग, ये भी टैक्टाइल स्टिमिंग में आएगा। हैंड शेकिंग, ऐसे घुमाना, ऐसे करना।
ये करना, स्पिनिंग ऐसे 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 करके ये करना, ये सारी चीज़ें, चीज़ों को ऐसे टच करना, फील करना, ये सारी चीज़ें, कहीं टैक्टाइल सीकिंग नेचर होगा, कहीं टैक्टाइल डिफेंसिवनेस का नेचर होगा, ये सारी चीज़ें इसमें आती हैं ये टैक्टाइल स्टिमिंग में। टैक्टाइल स्टिमिंग, अब टैक्टाइल स्टिमिंग ऐसा ही होता है, कुछ बच्चों को आप देखेंगे कि दीवार पे ऐसे जाकर बार बार ऐसे हाथ मारेंगे, टेबल वगैरह पे हाथ मारेंगे, स्विच को ऑन ऑफ करते रहेंगे ऐसे, ये सारी चीज़ें टैक्टाइल स्टिमिंग में। तो कुछ बच्चे ऐसे कर करके देखेंगे, टैक्टाइल के साथ विजुअल भी आ जाता है, तो ये सारा होता है। तो टैक्टाइल स्टिमिंग की बात कर रहे हैं तो ये तो हो गया हमारा टैक्टाइल स्टिमिंग। अगर आपके बच्चे में टैक्टाइल स्टिमिंग है तो उसको कैसे डील करें, कैसे कम करें, ये चीज़ें भी जाननी ज़रूरी होती हैं। तो हम कुछ प्रैक्टिकल वीडियो, कुछ प्रैक्टिकल बातें बताएंगे, कुछ प्रैक्टिकल टिप्स आपको देंगे, जिससे क्या होगा कि आप टैक्टाइल स्टिमिंग को काफ़ी हद तक कम कर सकेंगे खुद से। इसमें कोई रॉकेट साइंस है नहीं ज़्यादा। ये हमारे हाथ में आप देख रहे होंगे एक कपड़ा धोने वाला ब्रश, कपड़ा धोने वाला प्लास्टिक का ब्रश, ये थोड़ा हार्ड है, एक आता है और सॉफ्ट वाला, ये उससे थोड़ा हार्ड है, इससे भी हार्ड आता है। तो अलग-अलग टेक्सचर्स के ये ब्रश आते हैं। आप तीन चार तरह का इसका ब्रश ले लें और इसको लेके, जैसे अब टैक्टाइल की बात करें तो ज़्यादातर हैंड फ्लैपिंग से ही रिलेटेड ये होता है कि हाथ से ही ज़्यादा मूवमेंट उस तरह का कर रहा है, तो जिसको टैक्टाइल स्टिमिंग बोलते हैं। और भी होते हैं, टैक्टाइल डिफेंसिवनेस का नेचर होगा तो बाल वाल नहीं काटने देगा, ओवर सेंसिटिविटी वगैरह होती है तो उसके लिए अलग तरह से ये करते हैं। टैक्टाइल स्टिमुलेशन की बात कर रहे थे हम, तो जैसे इसमें कि हम ये लिया और इसको हम ऐसे ऐसे ये प्रेस कर रहे हैं, प्रेस कर, आप लोग देख पा रहे हो, ऐसे हमने रखा, हल्का सा प्रेस किया, फिर ये रखा, प्रेस किया, फिर ये रखा, प्रेस किया, ऐसे प्रेस किए, ऐसे प्रेस किए, ऐसे प्रेस किए, ऐसे करते करते ऊपर की तरफ गए, एक जगह प्रेस किए पाँच सेकंड, अपने सहूलियत के लिए पाँच सेकंड, एक दो तीन चार पाँच, फिर थोड़ा ऊपर बढ़े, एक दो तीन चार पाँच, फिर थोड़ा ऊपर बढ़े, एक दो तीन चार पाँच, ऐसे करके फिर इधर में भी एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच। ये इसका जो टेक्सचर है, ये जब हम यहाँ पे रख रहे हैं, हल्का सा प्रेस कर रहे हैं, तो यहाँ पे कंप्रेशन एक दे रहा। इसको जेंटली प्रेस करना है, ज़्यादा जोर से नहीं दबाने का, अनकंफर्टेबल नहीं लगे, अपने आप पे चेक करके देख लेंगे, बच्चे को भी उतना ही प्रेशर देंगे। इससे क्या होगा ना कि बच्चे की हैंड फ्लैपिंग, एग्रेशन और चीज़ों को छूते चलना, ये सारी चीज़ों की प्रॉब्लम होगी तो वो धीरे धीरे रिड्यूस होते जाएगी। एक तो ये करेंगे, इसको आप अगर बच्चा बाल नहीं काटने देता तो आप सिर में भी चला सकते हैं, हेड बैंगिंग करता है तो उसमें भी चला सकते हैं। इसके अलावा कंघी नहीं चलाने देते बच्चे, उन सब में भी ये करेंगे तो बच्चे में स्थिरता आएगी। और बच्चों को, ऑटिस्टिक बच्चों को, सेंसरी प्रोसेसिंग डिसऑर्डर, इस तरह के केसेस वाले बच्चों को काम डाउन करना सबसे ज़रूरी होता है। तो ये टैक्टाइल स्टिमुलेशन एक इससे दे सकते हैं आप।
अभी ये हमारे हाथ में ये कंघी है। कंघी हर किसी के घर में अवेलेबल है, हर तरह की कंघी होती है। एक औरतों के लिए आता है वो गोल वाली कंघी जो आती है उनका बाल झाड़ने के लिए, वो कंघी भी यूज कर सकते हैं, ये कंघी भी यूज कर सकते हैं। तो उसमें होता क्या है कि जैसे हम लोग कंघी कैसे चलाते हैं, ऐसे ऊपर से नीचे की तरफ बाल को ये करने के लिए, लेकिन इसमें क्या करना है कि ऐसे नीचे से ऊपर की तरफ, अगर बाल नहीं काटने देता है बच्चा तो ये भी एक तरह का हम सेंसरी स्टिमुलेशन ही दे रहे हैं, टैक्टाइल स्टिमुलेशन दे रहे हैं। टच वाला ये है, ऐसे पीछे से भी जाएंगे तो नीचे से ऊपर की तरफ चलाएं, और अगर हेयर कट नहीं करने देता कुछ दिन में देखेंगे कि बच्चा हेयर कट करने देगा, एक आध सप्ताह दस दिन का समय लगता है। हाँ, इस बात का ध्यान रखना है कि ओवर नहीं करना है। कल के वीडियो में हमने बताया था कि सेंसरी ओवरलोड नहीं होना चाहिए, ये एक अलग प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है। तो इस बात को भी ध्यान में रखेंगे। दिन में एक दो बार कर दिए हो गया, रोज एक बार एक बार एक बार करेंगे, पाँच मिनट के लिए करेंगे, दो मिनट के लिए करेंगे, तीन मिनट के लिए। अभी आप लोग बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि लेके बैठ जाते हैं कि नहीं आज तो दिन भर जितना समय है कर ही देते, उससे बच्चे इरिटेट होते हैं और आगे कोऑपरेट नहीं करते, और सेंसरी ओवरलोड वाली सिचुएशन जो आती है तो उससे प्रॉब्लम बढ़ती है। तो ये हो गया हमारा, ये ब्रश हो गया। और उसके बाद एक हमारे पास और चीज़ है, ये आप प्लास्टिक में देख रहे होंगे, इसको हम निकालते हैं बाहर। ये दिख रहा है आपको, ये सेंसरी ब्रश है, इधर सेंसरी ब्रश है और इधर में एक आपको क्या बोलते हैं वो स्पंज, स्पंज ये दिखेगा आपको, स्पंज है। ये टैक्टाइल स्टिमुलेशन में कामिंग स्ट्रेटजी के लिए यूजफुल है ये। जैसे कि हम ये करते हैं, ऐसे टच कर रहे हैं, हल्का हल्का प्रेस कर रहे हैं, काफ़ी रिलैक्सिंग लगता है। हाथ पे, फेस पे, इधर गले पे, गर्दन पे, हर जगह इसको ये करेंगे तो ये आपको दिख रहा होगा कि ये इधर से स्पंज है, इधर से सेंसरी ब्रश है। सेंसरी ब्रश के लिए हमेशा कहते हैं कि ऊपर से नीचे की तरफ हल्का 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 हल्का। बहुत सारे लोगों को हम देख रहे हैं कि जैसे घोड़े को रगड़ा जाता है उस तरह से लेके, या फिर कपड़े को जैसे रगड़ा जाता है, नहीं स्याही वगैरह लग गया या फिर कुछ ऐसा स्टेन वगैरह लग गया जो कि छूट नहीं रहा, और सर्फ एक्सेल का प्रचार देख के सर्फ एक्सेल डाले फिर भी नहीं छूट रहा, तो उसको लेके हम लोग ऐसे रगड़ते रहते हैं ना। तो बहुत सारे लोगों को हमने देखा कि ऐसे लेके पूरा रगड़ते हैं जैसे कि छील देंगे स्किन को। तो उस बात का भी ध्यान रखना है कि ये सेंसरी स्टिमुलेशन आप इससे दे रहे हैं, टैक्टाइल स्टिमुलेशन के लिए भी यूज होता है ये। तो ध्यान रहे कि कितना हल्का सा टच किया गया, टच होना चाहिए, और उसको हल्का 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 करके ऊपर से नीचे की तरफ चलाना चाहिए। ये जितनी चीज़ें, ये तीन चीज़ें हमने ली। इसके पहले हमने सेंसरी मैट्स वगैरह पे बताया है, सेंसरी कुशन लेके बताया है कि आप वो सारी चीज़ें लेके बच्चे पे काम कर सकते हैं टैक्टाइल स्टिमुलेशन के लिए। ये तो हो गई कि आर्टिफिशियल चीज़ें जो घर में हाउस होल्ड प्रोडक्ट से हो गया। नेचुरली टैक्टाइल स्टिमुलेशन अगर आपको देना है ना, तो आप बच्चे को बिना चप्पल पहनाए हुए पार्क में लेके जाइए, रोड पे अगर लेके जा रहे हैं शाम को घूमने के लिए तो बिना चप्पल पहने लेके जाइए। पैर में जितना कंकड़ पत्थर लगेगा, जितने पे उसका पैर जाएगा, छर्री, ईंट, गिट्टी, जो भी बालू, उन सब पे पैर जितना जाएगा वो टैक्टाइल स्टिमुलेशन हो रहा है। पार्क में बच्चा जाएगा, घास को छुएगा, घास पे हाथ रगड़ेगा, वो क्राउलिंग करके चले, उसमें खेले, दौड़े, कूदे, ये जितनी चीज़ें करेगा अलग अलग तरह का टैक्टाइल स्टिमुलेशन वहाँ से मिल रहा। वहाँ से टैक्टाइल स्टिमुलेशन नहीं मिलता है, नेचुरली हम लोग ग्रो, बच्चों को ग्रो नहीं करने देते हैं, हम लोग उनको बंद करके घर में रखते हैं, यहाँ से प्रॉब्लम शुरू होती है। आप लोग अपना बचपन देखिए, अपने बच्चे का बचपन देखिए। अपने बचपन में आप याद कीजिए कि हर नदी नाले में आप नहाए होंगे, बारिश के पानी में ज़रूर नहाए होंगे, ये तो ज़रूर किए होंगे। अब तो हम लोग भी नहीं कर पाते हैं, गांव में रहे तो नहा लिया, लेकिन ऐसे बचना चाहते हैं, मतलब कि हम लोग धीरे धीरे बूढ़े हो रहे हैं, बच्चों को भी बूढ़ा बना रहे हैं, बच्चों को बच्चा नहीं रहने दे रहे कि मतलब ये भीग जाएगा तो सर्दी लग जाएगी, तबीयत खराब हो जाएगी, फिर दवा का खर्च, ये सब। तो ये सारी चीज़ें ही हमारी जो माइंडसेट हमारा जो है ना वो काफ़ी कंस्ट्रिक्टेड होते जा रहा है। हमको लगता है कि हम हम ये सोच रहे हैं कि बच्चे को इस स्कूल भेजेंगे, उस स्कूल भेजेंगे, इंग्लिश मीडियम भेजेंगे तो हमारा ब्रॉड माइंडसेट नहीं, कंस्ट्रिक्टेड है। हम बच्चे को मशीनरी बना रहे हैं, मशीन बना रहे हैं। हम समझ लिए हैं कि वो मशीन है, उसको दिन भर पढ़ना चाहिए, दिन भर कुछ ना कुछ काम में बिजी रहना चाहिए, मतलब पढ़ाई लिखाई से रिलेटेड एक आध घंटे का समय है तो उसको कुछ एक्स्ट्रा क्लासेस लगा दिए, वो कर देना चाहिए, कर करके और फिर हमको एक समय के बाद उसको मशीन बना देना है, पैसा छापने वाली मशीन। इससे इतर सोचें कि बच्चे को क्या करें कि एकदम फुल्ली उसको आज़ादी दें, नेचर में घूमने, सोशल इंटरेक्शन, ये सारी चीज़ें कर। हम लोग ऐसे ही ग्रो हुए हैं, पढ़ने में कभी कमज़ोर भी नहीं थे, ज़्यादा प्रेशर नहीं लिया पढ़ाई का, हमेशा से क्लास में अव्वल रहे, पढ़ाई का ज़्यादा प्रेशर कभी नहीं लिया और सही से ग्रो किए। इसी तरह से हमने देखा कि जो जो बच्चे हमारे तरह ग्रो किए वो सब कहीं ना कहीं एक अच्छे मुकाम पे हैं, जिन पे पूरा कंपास भिड़ाया गया, जिनको पूरा एकदम अंडर ऑब्जर्वेशन रखा गया। हमारे साथ पढ़ने वाले ही हम देख रहे हैं कि अभी किसी काम लायक वो नहीं है। कोई कहीं ग्रुप डी की तैयारी कर रहा है, कोई कहीं एसएससी की तैयारी कर रहा है, कोई कहीं कुछ का, कोई कहीं कुछ का, बस इसी सब में किसी को कहीं प्राइमरी टीचर का ये मिल जाए, किसी को कहीं कुछ मिल, कहीं इनको सरकारी नौकरी चाहिए, दस बीस हज़ार रुपये मिल जाए, उसमें ये हो जाए। तो ये ये प्रॉब्लम्स हैं। तो बच्चों को थोड़ा नेचुरली ग्रो करने के लिए ये कीजिए, सारी प्रॉब्लम्स ऐसे ही सॉल्व हो जानी है।
जितने केसेस हमारे पास आते हैं उन सब में सबसे ज़्यादा हमने सोशियो साइकोलॉजिकल एब्यूज देखा है। सोशियो साइकोलॉजिकल एब्यूज क्या हुआ? न्यूक्लियर फैमिली में रह रहे हैं तो बच्चे को घर में बंद करके रखते हैं, ज़्यादा बाहर का एक्सपोजर नहीं देते हैं। सोशियोलॉजिकल एब्यूज वही हो गया कि वो पब्लिक से मिला नहीं, सोशल इंटरेक्शन हुआ नहीं, लोगों के बीच गया नहीं, सोशल एक्सपोजर नहीं हुआ तो नई चीज़ें सीखा नहीं। सोशियोलॉजिकल एब्यूज तो ये हुआ। साइकोलॉजिकल एब्यूज क्या होता है कि हमको दो लगता है कि दो ढाई साल तक तो सब कुछ नॉर्मल चल रहा था, जब एक्सपोजर ज़्यादा हुआ, घर में मन ज़्यादा रहने लगा, जब दुनिया से कनेक्ट करने का टाइम आया तब भी वो कार्टून और ये सारी चीज़ों से कनेक्ट कर रहा। तो शरीर तो ग्रो कर रहा है लेकिन माइंड उस हिसाब से ग्रो नहीं कर रहा, वो डेवलप नहीं हो रहा। तो और हमको बहुत बारी लगता है कि अब जानबूझ के बदमाशी कर रहा है, नहीं करना चाह रहा, नहीं बोलना चाह रहा, नहीं समझना चाह रहा, तो हम लोग डांटते मारते ये सब चीज़ें करते, ये साइकोलॉजिकल एब्यूज है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स आप समझे, समझ लेंगे तो फिर प्रॉब्लम आगे बढ़ेगी नहीं। और आप उसके बाद parenting का रोल सबसे इंपॉर्टेंट है, सोशल इंटरेक्शन का रोल सबसे इंपॉर्टेंट है। बाकी रही बात कि जो प्रॉब्लम रह गई वो तो थर्टी फोर्टी परसेंट प्रॉब्लम होती है, बाकी सारा तो parenting का मिस्टेक है और साइकोलॉजिकल और सोशियोलॉजिकल एब्यूज ही है। तो इसलिए जितने लोग ये वीडियो देख रहे हैं उनके बच्चे में किसी भी तरह की प्रॉब्लम है तो आप अपने बच्चे को सोशल इंटरेक्शन के लिए ज़रूर बाहर लेके जाएं, पार्क में लेके जाएं, आप जहाँ पे क्राउड वाला जगह है उस जगह पे लेके जाएं, शाम को जाते हैं ऐसे ही घूमने के लिए मार्केट लेके चले जाएं, कुछ फल सब्जी खरीदने के लिए, कि सोशल एक्सपोजर बढ़े तभी ये करेंगे। आप दूसरे के भरोसे चाहेंगे कि बच्चा आपका ठीक हो जाए, कभी नहीं होगा। पेरेंट्स को अवेयर होना होगा, पेरेंट्स को चीज़ें सीखनी होंगी, अपना केस अपने आप समझना होगा कि हाँ बच्चे को हमारी ये प्रॉब्लम है तो इसको हम कैसे ठीक करें, ये हमें कोई बताए। ये अगर आप चाहते हैं तो हम वो करते हैं, हम हर एक पेरेंट्स को ट्रेंड करते हैं। ऑनलाइन सेशन हमारा चलता है, कई सारी कंट्री से लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं और वो वहीं से ऑनलाइन सेशन में रह के अपने बच्चे के लिए थेरेपी ये कर रहे हैं और बच्चे में काफ़ी बढ़िया इंप्रूवमेंट भी है उनके। तो आप भी हमारे साथ जुड़ना चाहें जुड़ सकते हैं। कुछ कुछ बीच में प्रैक्टिकल चीज़ें जो बतानी चाहिए, जो आप अप्लाई करें तो बच्चे को प्रॉब्लम ना हो, वही हम बताते हैं। ऐसे हर कुछ हम नहीं बताते हैं, नहीं तो आपके बच्चे में नीड ना भी हो आप उसे एक्सपेरिमेंट करने लगेंगे तो प्रॉब्लम बढ़ेगी। तो इन्हीं सब बातों के साथ इस टॉपिक को क्लोज करेंगे। देखिए क्या होता है ना कि हम बोलते हैं ना कि beware, be positive, autism is curable, बिल्कुल curable है। आप सिर्फ इसको बीमारी समझ के दवा और इलाज के फेर में रहते हैं, इसलिए क्योर नहीं होता। अगर आप समझ लें कि हमारे लाइफस्टाइल का बिगड़ा हुआ, लाइफस्टाइल बिगड़ने का ये परिणाम है, तो आप लाइफस्टाइल सुधारेंगे, 50-60% प्रॉब्लम वहीं से सुधर जाएगी। बाकी जो थेराप्यूटिक अप्रोच उसमें चाहिए, जो प्रॉब्लम हो गई उसके लिए थेराप्यूटिक अप्रोच से वो ठीक होगा। रिहेबिलिटेशन में हमेशा दो अप्रोच यूज किए जाते हैं। एक तो कंजर्वेटिव अप्रोच कि किस वजह से प्रॉब्लम बढ़ रही है, ओवर स्क्रीन टाइम से, घर में बंद रहने से या फिर और कोई फैक्टर्स हैं तो उनको सबसे पहले उसको रोकना, उनको सुधारना, ये हो गया कंजर्वेटिव अप्रोच में हमारा प्रिवेंटिव प्रिकॉशनरी अप्रोच। और होता है दूसरा थेराप्यूटिक अप्रोच, जो प्रॉब्लम हो गई उसके लिए sensory integration therapy, occupational therapy, या फिर जो भी चीज़ें उसमें बैलेंसिंग, कोऑर्डिनेशन, स्पीच वगैरह जो भी चीज़ें प्रॉब्लम है उसके लिए सही थेरेपी चलना, बच्चा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इन्हीं सब बातों के साथ अब टॉपिक क्लोज करते हैं, मिलते हैं किसी नेक्स्ट टॉपिक में। Beware, be positive, autism is curable. धन्यवाद।